मैं हूँ दिल्ली के जी टीवी हॉस्पीटल में और मैं आपको दिखा दू यहाँ पर डॉक्टरों का जो है विशाल धन्ना परदर्शन चल रहा है आईए जानते हैं इनके प्रमुख मांगे क्या है सरकार के समख्ष आप लोग जो स्ट्राइक कर रहे हैं क्या ऐसी प्रमुख मांगे जो आप लोगों को स्ट्राइक पर आना पड़ा हमारे हैं पर डॉक्टर्ष की बाच की कमी हो रही है एक पूरा बाच नहीं आये कौन्सिलिंग पिले होने के वज़ा से हमारी एक ही मांग है कि डॉक्रेदट हैं का उने कांशिलिंग जल्दि की जाए यही हमारी मांग है अभी के लिए डसेजंशन जो है सुप्रीम कोट का डेफर किया हुआ है 6 जन तक तो हमारी यह जल्दी हो इसकी अगली डेट शे जनवरी की दी गई है हमारी मांगे है कि वो डेट जल्दी की हो ताकि काउंसलिंग जल्दी हो सके हमें एक पूरे बैच की कमी हो रही है डॉक्तर की जिसकी वज़े से पेशंट केर भी नहीं हो पाती है हमारे एक ही मांग है कि हम जल्दी से कांसलिंग कर पाए है जल्दी से दॉक्तर आहिए क्या दिक्कते आप लोग के समक्ष क्या क्या आ रहे हैं डॉक्तरों की कमी की वज़े से पेशेंट केर नहीं हो पाती है पेशेंट का ही नुकसान होता है जब डॉक्तर की कमी होती है हमारी मांग पेशन्ट के लिए है ताकि डॉक्टर आए और पेशन्ट केर जादा अच्छी हो पाए और हमारा एक बैच नहीं है तीन बैच होते हैं डॉक्टर के जो अस्पताल चलाते हैं उसमें से एक पूरा बैच नहीं है एक्जाम का रिजल्ट आ चुका है पर काउंसिलि जल्दी हो और बैच आ सके यहां पर ट्रेनेंग डॉक्टर हैं सारे हम पीजी रेजिटेंट हैं तो तीन बैच होते हैं पीजी डॉक्टर के एक पुरा बैच नहीं आया तो उसकी कमी की वज़े से यहां पर विक्कत हो रही है बड़न बढ़ रहा है डॉक्टर पेशिंट केर हांपर हो रही है हमारा मेन इम है मेन मांग यही है कि डॉक्टर का एक बैच आ जाये जल्दी हो जाने ते वह अभी तक नहीं है अभी तक सुप्रिम और सिर्फ सुनवाई चल रही है अभी पता भी नहीं है कि उसका रिजल्ट अब आएगा और आगे कांस्लिंग स्कीम कब शुरू होगी और कब तक हमारे फस्ट यह पाएंगे यानि क्या आप चाह रहे हैं यहां पर जो जी टीवी ऑस्पिटल के विभागी तरफ से आपके समख्ष जो भी जो कारवाईयां होनी चाहिए वो विभाग के तरफ से होनी चाहिए और नहीं वो होस करते हैं काफे डौक्टर से हर साल एक्जाम होता है और इंडिया में होता है उसमें करेभान तीस जार जार पाशा कर रहे हैं एक बैच पूरा घाया हमारा जो बैच से पर हुआ था और उन्हें एक महिने अंदर यहां पर आजाना चाहिए था डॉक्टर्स जो सेलेक्ट्ट हो चुके हैं नीट पीजी एक्जाम हुए सेप्टेंबर में हो चुका है और लेकिन अभी तक जो एक्जाम के तरव को ही जो है पूरा काम सोप दिया गया जो बैच को एक बैच जो आना चीह था एक मेने कांसलिंग अंदर पर कांसलिंग तो हुई नहीं है कांसलिंग इतनी डिले हो चुकी है अभी कोई पता नहीं है क्योंकि सुप्रीम कोट में यह मामला जा चुका है क्योंकि जो दिक्कत आ रही है कि उन्होंने रिजर्वेशन का दे दिया है कि रिजर्वेशन बढ़ा हमारी सिमपल सी मांग है कांशलिंग प्रोसेस को जितना फास्ट कर सकते करें क्योंकि बैच आना चाहिए जो डॉक्टर सatore हो चुके है वो भी एक्जाम सेलेक्ट हो चुके है अभी हमारी स्ट्राइक चलती रहेगी और आगे एजिटेशन हमें आगे बढ़ाना पड़ेगा शमा कीजिए मैं आपकी बात नहीं सुन पाएगा आप लोग जो आज स्ट्राइक कर रहे हैं क्या आपकी अगर मांगे पूरी नहीं तो आगे क्या है जैसा कि देश व्यापी यह कॉल है फोर्डा की तरफ से और सारे रेजरेंट डॉक्टर असोशेशन इसमें भाग ले रहे हैं देश बर के हम सारी दिल्ली के जो रेजरेंट डॉक्टर से एक ही प्लेटफॉर्म पे खड़े हैं और जब तक हमारी मांगे हमारी प्रासनाई नहीं सुनी जाती हैं तब तक हमा वो अभी भी मरीजों को देख रही है और इमर्जेंसी से विदाएं और आईशी से विदाएं अभी सुचारू रूप से बिलकुल अब आधिच चल रहे हैं परन्तु हर बार की एक कहानी ये खेट के साथ कहनी पड़ती है कि हमारे कई प्रयाशों के बावजूर जब तक डॉ लेकार के सवक्षण नहीं गए यहां स्वास्ते मंत्री जी के संवक्षण हमारा अभयान से चल रहा है और किसी S पर सब्सक्राइब सबया अर्ब हर सरकार हमें देख सकते हैं जंता मिनिक सकती है हर सरकार देख रही है तो हम यह कोई पूरा साल आपके पास नहीं है तो हमें बहुत गंबी आशंका है कि आने वाले दिनों में विश्वर ना करें अगर अगर किसी वज़े से कोविड की वेव आती है तो जो मरीज वेवस्ता अभी खुद परिशानी जेल रही है वह बहुत जादा बढ़ सकती है इसलिए हम चाह जो में वापस भेज है आपका नाम मेरा हम डॉक्ति विवेक कुमार है आपने डॉक्टर दीपर्ट अ टुद झाल अज खुद चुछ है कि झाल और झाल और रही है आपका ये ख़ार अपका जोर्टर अज़ा वेवस्ता इंदास ने सबस्ता आपका झाल चाहां।